क्या Hernia Ladies में भी हो सकता है? हाँ, बिल्कुल हो सकता है। तो क्या Hernia जेंट्स में और Hernia Ladies में अलग-अलग रहता है? थोड़ा सा अलग-अलग रहता है। Females में जो Hernia होता है वो नाभि का यानी कि Umbilical Hernia ज्यादा कॉमन होता है। मेल्स में जो Hernia होता है वो ग्रॉइन में यानी कि Inguinal Hernia ज्यादा कॉमन होता है। लेकिन एक्सेप्शनल सिनारियोज में हम मेल्स में Umbilical Hernia और Females में Inguinal Hernia भी देखते हैं। इनफैक्ट कुछ-कुछ पेशेंट्स ऐसे भी होते हैं जिनमें उनका पेट का जो सी सेक्शन यानी सिजेरियन सर्जरी हुआ होता है उसके बाद भी कभी-कभी Hernia होता है। तो हाँ, सिजेरियन सेक्शन के बाद अगर हम प्रॉपर केयर नहीं लेंगे तो Hernia होने का चांस रहता है। इनफैक्ट कुछ-कुछ पेशेंट्स Pregnancy प्लान करना चाहते हैं और उन्हें पहले से Umbilical Hernia रहता है। ऐसे सिचुएशंस में अगर Hernia सिम्टोमेटिक हो तो Absorbable Mesh यूज करके भी हम दूरबीन से Hernia का रिपेयर कर सकते हैं। कुछ पेशेंट्स में Pregnancy के बाद क्योंकि पेट फूला हुआ रहता है Pregnancy में, उसके वजह से पेट में वीकनेस बनता है और उसके वजह से Umbilical Hernia या पेट के मसल्स का स्प्रेड होना, जिसको डाइवेरिकेशन ऑफ रेक्टाई कहा जाता है, ऐसे चीजों का Hernia भी देखा जाता है। तो Pregnancy के साथ होने वाले Hernias हम डेफिनेटली प्रिवेंट कर सकते हैं। इसके लिए सारे Females को हम रिकमेंड करते हैं कि उन्होंने Pregnancy के साथ और स्पेशली डिलीवरी के बाद कोर के एक्सरसाइजेस अच्छे से और रेगुलरली करना जरूरी है। उसके साथ-साथ उन्होंने उनके डाइट पे भी अच्छा फोकस करना जरूरी है। यूजुअली Pregnancy के साथ डाइट कार्बोहाइड्रेट बेस्ड ज्यादा रहता है और एक्चुअली हम पेशेंट्स को कार्बोहाइड्रेट और प्रोटीन्स ये दोनों का बैलेंस डाइट रिकमेंड करते हैं। प्रोटीन डाइट में होने की वजह से मस्कुलर वीकनेस नहीं बनता है और अगर मस्कुलर वीकनेस नहीं बनेगा तो Hernia नहीं बनेगा। तो Females में यूजुअली नाभि का यानी कि Umbilical Hernia, स्कार का यानी कि सिजेरियन का Incisional Hernia या ग्रॉइन में या जिसे Inguinal Hernia कहते हैं, ऐसे Hernias देखे जा सकते हैं। इसके साथ-साथ कुछ पेशेंट्स में पेट के अंदर Hiatus Hernia भी दिखाया जा, दिखा जा सकता है, जो हाइपर एसिडिटी के वजह से होता है। Hiatus Hernia की ट्रीटमेंट भी दूरबीन से की जा सकती है और इसके बारे में हमने अलग से वीडियो बनाए हैं जो आप जाके हमारे प्लेलिस्ट में देख सकते हैं। तो Females का Hernia Male से किसी भी तरह अलग नहीं रहता है, उसकी ट्रीटमेंट भी किसी भी तरह अलग नहीं रहती है। जैसे मेल्स में Hernia ट्रीट करने के टाइम दूरबीन यूज की जा सकती है, उसी तरह Females के Hernia में दूरबीन से अच्छे से ट्रीट किए जा सकते हैं। आशा है आपको ये हमारी इंफॉर्मेशन इंपॉर्टेंट लगी और आपको ये अच्छी लगी। अगर ये आपको अच्छी लगी तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और अगर आपको कुछ डाउट्स हो तो हमें ज़रूर कांटेक्ट कीजिए। Thank you.